नगर पालिका निगम भिलाई की लिस्ट में वार्ड एक खम्हरिया में आज भी मूलभूत सुविधाओं का अभाव है। वार्ड के वर्तमान छाया पार्षद और पूर्व पार्षद महेंद्र साहू ने वार्ड में उनके कार्यकाल में हुए विकास कार्यों का गुणगान करते हुए वर्तमान वार्ड पार्षद से गुजारिश की है कि वे जनता की उम्मीदों पर खरा उतरें और बगैर भेदभाव के वार्ड के विकास के प्रति संजीदगी दिखाएँ। वार्ड में आज भी नालियाँ नहीं हैं और कच्ची नालियों से बहने वाला पानी सीधे तालाबों में जाकर उन्हें दूषित कर रहा है। ऐसी और भी समस्याओं और वार्ड की उपलब्धियों को वार्ड के छाया पार्षद ने गिनाते हुए ग्रैंड एशियन न्यूज से चर्चा की है।
इसके पहले पूर्व मैं वार्ड एक का प्रतिनिधि रहा और उस कार्यकाल में बहुत से जगहों पर दरअसल सबसे शुरुआत ये थी कि इस क्षेत्र का कभी कोई प्रतिनिधि नहीं हुआ करता था। जब प्रतिनिधित्व मिला तो इतने सारे समस्याओं का अंबार पहले से लगा हुआ था और पहले ही प्रतिनिधित्व में सारे काम को कर पाना संभव नहीं था। लेकिन उस दरमियान में जो बहुत गंभीर टाइप के थे, अति आवश्यक थे, उन कार्यों को किया गया और नए कार्यों के लिए प्रस्ताव बनाया गया था, जिनमें ये सब कार्य अभी होना था। अब अभी आप देखा ही आपने कि गलियों से नाली का पानी बह के आके तालाब में मिल रहा है और इस तालाब की स्थिति आप देख सकते हैं कि अभी इसमें कोई विवश है नहाने के लिए। चर्म रोग भी हो जा रहा है और खुजली माने अनेक प्रकार का संक्रामक वो फैल रहा है और इस तालाब की स्थिति देखिए, कीड़ा बज बजा रहा है। गली का पानी गली से होते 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 तालाब में आके मिल रहा है तो यह भी अव्यवस्थाएँ हैं। हमारे पिछले कार्यकाल में यहाँ पर ऐसी व्यवस्था बनाई गई थी कि कोई भी प्रकार का असामाजिक तत्व और किसी भी प्रकार के अनैतिक कृत्य के लोग यहाँ नहीं भटकते थे। सारे जगहों में लाइट की व्यवस्था की गई थी, जो आज असामाजिक तत्वों के द्वारा तोड़ा हुआ दिख रहा है। और इस भवन को भी देख सकते हैं, जहाँ रूम जो प्रतीक्षालय जो है, शमशान जो आते हैं मैयत पर, तो प्रतीक्षालय जो बना हुआ है उसकी ऐसी व्यवस्था थी जो आज जीर्ण शीर्ण होकर सारे इसके दरवाजे और ये ग्रिल वगैरह सारे उखाड़ के ले गए हैं। और ये देख सकते हैं, ये अभी असामाजिक तत्वों का इस तरह की गतिविधियाँ यहाँ पूर्व संचालित हो गई। जुए, सट्टे और अवैध कारोबार, अवैध कृत्यों का ये अड्डा बन चुका है। बना हुआ था पहले के कार्यकाल में, जो अभी जीर्ण शीर्ण हो गया है, इसको जीर्णोद्धार की आवश्यकता भी है। और वार्ड क्रमांक एक होने के नाते निगम प्रशासन को जहाँ से गिनती चालू होती है, उनको वहाँ पर एक विशेष ध्यान देते हुए कि क्रमांक एक से अगर गिनती चालू होती है तो एक से ही किसी विकास कार्यों की शुरुआत करें तो ये ज़्यादा उचित होता।
हमारे पिछले कार्यकाल में यहाँ पर ऐसी व्यवस्था बनाई गई थी कि कोई भी प्रकार का असामाजिक तत्व और किसी भी प्रकार के अनैतिक कृत्य के लोग यहाँ नहीं भटकते थे। सारे जगहों में लाइट की व्यवस्था की गई थी, जो आज असामाजिक तत्वों के द्वारा तोड़ा हुआ दिख रहा है। और इस भवन को भी देख सकते हैं, जहाँ रूम जो प्रतीक्षालय जो है, शमशान जो आते हैं मैयत पर, तो प्रतीक्षालय जो बना हुआ है उसकी ऐसी व्यवस्था थी जो आज जीर्ण शीर्ण होकर सारे इसके दरवाजे और ये ग्रिल वगैरह सारे उखाड़ के ले गए हैं। और ये देख सकते हैं ये अभी असामाजिक तत्वों का इस तरह की गतिविधियाँ यहाँ पूर्व संचालित हो गई। जुए, सट्टे और अवैध कारोबार, अवैध कृत्यों का ये अड्डा बन चुका है। शेड बना हुआ था पहले के कार्यकाल में, जो अभी जीर्ण शीर्ण हो गया है। इसको जीर्णोद्धार की आवश्यकता भी है। और वार्ड क्रमांक एक होने के नाते निगम प्रशासन को जहाँ से गिनती चालू होती है, उनको वहाँ पर एक विशेष ध्यान देते हुए कि क्रमांक एक से अगर गिनती चालू होती है तो एक से ही किसी विकास कार्यों की शुरुआत करें तो ये ज़्यादा उचित होता। लंबे समय से वार्ड क्रमांक एक में ये मांग रही थी और इस आसपास के इलाके में कोई हाई स्कूल नहीं हुआ करता था, तब से खम्हरिया वार्ड क्रमांक एक में हाई स्कूल जो है माने रहा है। और हाई तो बाद में हुआ, लेकिन मिडिल स्कूल भी अगर आसपास के इलाकों में नहीं होता था तो दूर दूर से पाँच पाँच चार चार छः छः किलोमीटर के गांव के लोग यहाँ पढ़ने के लिए आते थे। उस समय से एक मांग थी कि इस ग्राम में, इस वार्ड क्रमांक एक में इंग्लिश मीडियम स्कूल का आवश्यकता महसूस की जा रही थी। हमारे छत्तीसगढ़ शासन के हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री की ये महत्व महत्वपूर्ण योजना है जो यहाँ पर हमें उनके द्वारा यह लाभ मिला और इस वार्ड को, इस खम्हरिया ग्राम को, इस स्कूल को चुना गया कि इसे Swami Atmanand English medium school बनाया जाए।
जैसा चूँकि भैया बता रहे हैं कि एक।
हमारे पिछले कार्यकाल में जिस जगह पर अभी हम खड़े हैं, जिस स्कूल बिल्डिंग को आप देख रहे हैं, यह एक अवैध अवैध कब्जा इसमें हो चुका था, जिसको हमारे ग्राम के लोगों ने, हम सबने मिलकर कब्जा मुक्त करवाया और यहाँ पर नए भवन की स्वीकृति कराई, नए भवन का निर्माण हुआ, तब जाकर आत्मानंद स्कूल का यहाँ पर क्रियान्वयन हुआ। वार्ड क्रमांक एक जुनवानी के अंतर्गत हमारा यह खम्हरिया ग्राम, हम लोग धनी हैं, भाग्यशाली हैं कि इस गांव में पांच तालाबें हैं। हमारे पिछले कार्यकाल में पांचों तालाब का साफ सफाई और पुलिस प्रशासन का गश्त, हम निवेदन करते थे कि तालाबों में असामाजिक कृत्य करने वाले लोग ना पहुँचे, नशाखोरी, जुआ, सट्टेबाज लोग ना आए करके, तो हमारे कार्यकाल में ये स्वच्छ रहता था। हम निगम के कर्मचारियों से बराबर उचित समय पर हम तालाबों का साफ सफाई भी करवाते थे। लेकिन अभी विगत वर्षों से ऐसा हो गया है कि शाम ढलते ही यह असामाजिक कृत्य के लोगों का अड्डा बन चुका है और पुलिस प्रशासन भी निष्क्रिय है और साफ़ सफाई की व्यवस्था आप देख ही रहे हैं, नज़र आ रहा है। और पुलिस प्रशासन के भी निष्क्रिय हो जाने के कारण से ऐसे वो लोग जो ऐसी गतिविधियों को अंजाम देने का अड्डा बना के बैठे हुए हैं। पिछले कार्यकाल में वार्ड एस, वार्ड एक की जनता ने हमें प्रतिनिधित्व का मौका दिया और हमारे प्रतिनिधित्व में सबसे बड़ी समस्या वार्ड क्रमांक एक में लोग पानी का था और उसी वादे को लेकर जनता ने हमको उस गद्दी पर बैठाया। लेकिन उस गद्दी पर बैठते ही हमारा प्रथम प्रयास यही रहा कि इस वार्ड में पानी की टंकी का निर्माण कराया जाए और अमृत मिशन से बहुत बड़ी पानी की टंकी का यहाँ निर्माण हुआ और पानी की जो समस्या थी, लोगों का दो दो किलोमीटर साइकिल से पानी लाना और अन्य जगह पर सुबह पहट से उठकर और टैंकर के पीछे दौड़ भाग वाला काम उनका रुका और आज घर घर नल से हर घर पानी पहुँच रहा है पूरे वार्ड क्रमांक एक में। और यहाँ के बच्चे गार्डन क्या होता था उसको नहीं देखे थे। हमारे कार्यकाल में दो एकड़ ज़मीन का कब्जा हुआ था भाठा में, खम्हरिया भाठा में। उस कब्जे को मुक्त कराकर वहाँ अमृत मिशन के योजना से।
नगर पालिक निगम भिलाई के पहले वार्ड खम्हरिया की यह तस्वीर अपने अधूरी विकास गाथा की कहानी कहती नजर आती है। नगर पालिक निगम भिलाई का यह वार्ड क्रमांक एक अपने क्रमांक के अनुसार अपने विकास की मांग कर रहा है और यहाँ की जनता भी अब तक मूलभूत समस्याओं से जूझ रही है। देखना होगा कि इस वार्ड क्रमांक एक खम्हरिया, जो कि ग्रामीण बाहुल क्षेत्र है, इस ओर निगम भिलाई की नजर इनायत कब हो पाती है। ग्रैंड एशियन न्यूज के लिए भिलाई से संतोष शर्मा की रिपोर्ट।